श्री स्वामी शरणा नंजी महराज श्रीधाम ब्रंदावन में नित्य जाते बिहारी जी के दर्शन के लिए जब ब्रंदावन रहते किसी ने का कि भाबा तुम क्या करते इस भीड़ में तुम्हें तो दिखाई देता नहीं फिर मंदिर में इतना परिश्रम उठा के आते का है को स्वामी जी हसकर बोले मुझे तो नहीं दिखाई देता परशी कृष्ण को तो दिखाई देता है वे तो देख लेते हैं कि दर्शन करने वालों में एक सूरदास भी आता है यह हमारे हाथ मने हों तो क्या भगवान के हाथ तो खुले है राम जी पर भरोसा किया तो आप आश्चरी करोगे उसी समय बचाने वाला आ गया बिवीशन जी आए और कोई सजा दे दो दूद को मतमारो नीती की विरुद है और सही बात भी आप कि यहां कोई पोश्टमेन ऐसी चिठ्ठी लेकर आए जिसमें कोई असुब समाचार हो तो क्या पोश्टमेन की फिटाई करोगे का ऐसी चिठ्ठी लेकर आया हनुमान जी तो राम जी के दूद है राम जी की बात बता रहे है उसमें तुम रावन भूला ठीक कहते हो बंदर को और कोई दंड दे दो अब और कोई दंड देने की बात आई तो हनुमान जी ने सोचा पता नहीं कौन से दंड दिया जाता है रावन को दंड देते समय अपनी बहन सूर्पन खा की याद आ गई और आवर ने सोचा कि बंदर के भी नाक कान काटो सूप नखा के नाक कान ही कटे थे तो क्या यहां से हम नाक कटा कर लोटे है भगवान ने हमें भेजा है कितना सुन्दर संकेत भगवान ने हमको भी तो भेजा है तो क्या विकारों के हाथ से नाक कटा के लोटे है तो करें क्या पूछ लटक रही थी हनुमाइन जी ने दोनों हाथ से पूछ पकड़ी माते से लगाई फिर देखा फिर चुम्बन किया फिर छोड़ दे फिर दुबारा माते से रावन बोला समझ गया समझ गया कफी कहें ममता पूछ पर बन्दर की ममता पूछ पर ही है समझ कहों سمझाए हनुमाइन जी ने सोचा कام बन गया लेकि रावन यह भी तो कह सकता है एक तलवार मंगाय के पूछ देउ काट वा तलवार से पूछ काट दी जाए कहसता है तो हनुमायन जी ने सरस्वती माता का इसमर्न किया है सरस्वती जी ने ऐसी भुद्धी बदली रावन बोला तेल बोरी पटबांद पुनि पावक देहु लगाए तेल में कपड़े डुबो कर पूछ में लपेट दो आग लगा दो अब रावन ने तेल में कपड़े डुबोने की बात कही है लंका नगर निवासी बोले क्यों हमारे यह घी की कोई कमी है क्या बोलो रावन तेल की बात कहता है नगर बासी रान नगर बसन गरत पूछ उसी समय बढ़ी सारी समस्या इसी की है रावन को यहीं तो चिड़ है कि हमारे यहां इनकी पूँच रावन को हनुमान जी की पूँच सहन नहीं हो रही है उसे लगता है कि पूँच हो तो हमारी हो इरसा की आग में जलाने की चेश्टा करता है पर जो भगवान के आश्रित होते हैं भगवान के चरणों के सहारे होते हैं ऐसे मौकें पर उनकी पूँच और बढ़ती है बाड़ी पूँच की न कभी खेला घी समाप तो रावन से का घी तो समाप तो है रावन बुला मूर्खो घी के लिए कहा किसने था हमने समझा बंदर की पूँच में थोड़ा बहुत लगया घी तो बढ़ती जा रही हनुमाण जी ने सोचा कि जो लाएं सोई ठी लंका नगर निवासी बुले घी तो नहीं तेल हनुमाण जी बुले जैसी जिसकी स्रद्धा हुआ हमें सब सुईकार अब सोचा कि एक बार नगर में घूमके तो देख लें रावन बुला बंदर को नगर में घुमाओ हनुमाण जी ने देखा सब के घर से कुछ ना कुछ आया है प्रशादवी तो वहाँ वैसा वैसा देना पड़ेगा जैसा जिसका सही हो गया बिभी शन जी के घर से कुछ नहीं आया और जैसे ही पूंच में आग लगी हनुमाण जी बिलकुल छोटे हो गए निवू की चड़े हो बंदन से मुक्त हो गए बड़े बड़े आग लगावें और उस आग लगने की प्रतिक्रिया अपने मन में न हो हम छोटे बनकर निकल जाएं यही जीवन की सबसे बड़ी सार्थ अप्रा है अज़ा ब्रह्मास्त में बने हैं इससे निकलने का उपाय है छोटे बन्या इतने ही छोटे अज़ा देखो वैसे भी एक कुंटल वालू में पांच सीर चीनी कोई मिला दे पांच किलो फिर बुनाओ पहलवान को का अलग करो दन बैठक लगाओ अलग करो कर ही नहीं सकता और छोटी सी चीन्टी जरा से उस चीन्टी से कहो कि अपने दल वालों को ले आओ तो बालों में से भी चीनी ग्रहन कर लेना चीन्टी का काम है जिन सरकरा मिले सिकता मह बलते नकोव बिलगावे अति रसग्य सूक्षम पिपीलिका बिनु प्रिया सही पावे वै छोटी है और छोटे इतना बड़ा काम करते हैं बड़े बड़े नहीं कर पाते हैं हनुमायन जी छोटे बने ब्रह्मास्त्र से निकल गए और जो छोटे बनकर ब्रह्मास्त्र से निकल जाता है भगवान की कृपा से वही इतना विशाल बनता है बालदी विसाल विकराल जौाल जाल मानो लंक लीले वीकों काल रसना पसा रिये है पूरी लंका जलाती